हेलो दोस्तों, आप लोगों का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, अगर आप शेयर मार्केट में इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग करके पैसा कमाना चाहते हैं तो आपके पास एक Demat Account होना ज़रूरी है। ऐसे में आपके लिए Groww App नए लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया प्लेटफॉर्म रहेगा, क्योंकि इसमें account opening fees, account maintenance charge नहीं लगता है। अगर आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो बहुत ही आसानी तरीके से इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Groww App का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर लेंगे तो आपको हंड्रेड रुपये का बैलेंस मिल जाएगा।
तो चलिए दोस्तों, मैं इस वीडियो में Groww Application में अकाउंट कैसे Open किया जाता है Step By Step पूरा प्रोसेस देख लेते हैं। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना।
तो दोस्तों, हम Groww Application को डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद इसको पहले हम ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद इस तरीके से इंटरफेस आपके फ़ोन में आ जाएगा। तो सबसे पहले हमें अपनी ईमेल आईडी को वेरीफाई करनी होगी। अगर आपके गूगल अकाउंट में जो ईमेल आईडी पहले से लगा हुआ है उससे ओपन करना चाहेंगे तो सिंपल आप कंटिन्यू विथ गूगल पर क्लिक करेंगे। अगर आप दूसरी ईमेल आईडी देना चाहते हैं तो यूज़ अदर ईमेल आईडी पर क्लिक कर लेंगे। दोस्तों, मैं कंटिन्यू विथ गूगल पे क्लिक कर लेता हूँ। अब आप देख सकते हैं दोस्तों, अब आपको अपनी ईमेल आईडी इंटर करके नेक्स्ट पे क्लिक करना पड़ेगा। अगर आपका मोबाइल नंबर मांगे तो मोबाइल नंबर भी आप डाल के ओके कर सकते हैं। उसके बाद पैन कार्ड का डिटेल भरने का ऑप्शन आ जाएगा, जिस पे आप अपने पैन कार्ड का नंबर डाल के क्रिएट अकाउंट पर ओके कर लेंगे। अगर आपका पैन कार्ड नंबर सही है तो आपका नाम ऑटोमेटिक शो होने लगेगा। उसके बाद हम कंटिन्यू पर ओके कर लेंगे। फिर जेंडर पर सेलेक्ट करेंगे। फिर आप देख सकते हैं सिंगल या मैरिड पे आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद ऑक्यूपेशन पे सेलेक्ट कर लेंगे। फिर आगे का प्रोसेस आ जाएगा। आप देख सकते हैं आपकी इनकम कितनी है, एक साल में आप कितना कमाते हैं, उस पर आप क्लिक कर लेंगे सिंपली। फिर आप देख सकते हैं दोस्तों, अगर आपको ट्रेडिंग का परफॉर्मेंस है तो आप चूज कर सकते हैं, नहीं तो नो परफॉर्मेंस पे आप सेलेक्ट कर। दोस्तों, यहाँ पर मदर एंड फादर का नाम डालना कंपलसरी है। नाम डाल के नेक्स्ट पर ओके कर लेंगे। आगे का प्रोसेस हम दिखा देते हैं। आप ओके करने के बाद देख सकते हैं अब आपको अपना बैंक अकाउंट डिटेल भरना होगा। जिस बैंक में आपका खाता है उस बैंक का नाम आप इसमें इंटर करेंगे तो बैंक का नाम शो हो जाएगा। आप देख सकते हैं H D F C bank show हो गया। अब इस पर हम क्लिक करके I F S C code डाल के फिर यहाँ अपना ब्रांच सेलेक्ट कर लेता हूँ।
उसके बाद आप अपना अकाउंट नंबर उसमें फिल करके वेरीफाई कर लेंगे। जैसे ही अकाउंट नंबर वेरीफाई होगा
आपके अकाउंट में एक रुपया चला जाएगा। जैसे ही आपके अकाउंट में एक रुपया रिसीव होगा तो आप समझ लीजिए कि आपका अकाउंट लिंक हो चुका है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमारे नंबर पे एक रुपया शो होने लगा, ऊपर मैसेज आ गया। अभी आप उसके बाद में ओके कर सकते हैं। अब आपको केवाईसी का फॉर्म फिल करना पड़ेगा, तो हम प्रोसीड फॉर केवाईसी पर क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर डिजी लॉकर से आपका डॉक्यूमेंट कैप्चर किया जाएगा, तो यहाँ पर हम उसको अलाउ कर लेंगे। फिर आधार कार्ड का नंबर डालकर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। आपके आधार कार्ड पर जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को फिल करके कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद यहाँ थोड़ा सा वेट कर लेंगे। वेट करने के बाद आप देख सकते हैं, फिर यहाँ पे आपको अलाउ कर देना है। दोस्तों, इस बात का ध्यान रखना कि पेज को रिफ़्रेश और बैक बिल्कुल नहीं करना है। आगे का प्रोसेस आ जाएगा, बट थोड़ा वेट करना पड़ सकता है। फिर दोस्तों, आपको आगे का प्रोसेस आने के बाद आप सिंपल प्रोसीड टू केवाईसी पर क्लिक कर लेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद आपको कैमरा का ऑप्शन आ जाएगा। कैमरा पे आप सिलेक्ट करके ओके कर लेंगे। फिर दोस्तों, आपको एक सेल्फी अपलोड करना पड़ेगा और परमिशन को अलाउ कर दीजिएगा। फ़ोटो को अपलोड करने के बाद डिजिटल सिग्नेचर करना पड़ेगा। सिंपल आप प्रोसीड टू सिग्नेचर पर क्लिक कर लीजिएगा। स्क्रीन के ऊपर आपको सिग्नेचर करना पड़ेगा। सिग्नेचर करने के बाद सबमिट पर क्लिक कर लेंगे। फिर उसके बाद आपको नॉमिनी ऐड करना है। नॉमिनी ऐड करने के लिए यस प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। अगर नॉमिनी नहीं ऐड करना है तो आप नो स्किप this पर क्लिक कर लेंगे। नॉमिनी ऐड मैं कर लेता हूँ। नॉमिनी ऐड करने के लिए आपको name, Aadhaar card, date of birth भरना ज़रूरी है। फिर यहाँ पर फिनिश नॉमिनी एडिशन पर आप सिंपल सा क्लिक कर लेंगे। दोस्तों, अब हमें last process Aadhaar e sign करना होगा। जो भी हमने डिटेल डाला है उसको ई साइन से वेरीफाई करना पड़ेगा। यहाँ पर एक बार फिर आधार कार्ड नंबर डालना पड़ेगा और पेज को रिफ्रेश बैक बिल्कुल नहीं करना है। थोड़ा वेट हम लोग कर लेते हैं। जो भी टर्म एंड कंडीशन अलाउ करने के लिए इधर मांग रहा है, सिंपल से आप इस पर प्रोसीड टू ई साइन पर क्लिक कर देंगे।
फिर आपका फॉर्म डिटेल जो आपने डाला है खुल जाएगा, सब उसमें सब कुछ डिटेल लिखा होगा। अब हम साइन नाउ पर क्लिक कर लेंगे। अब आपको एन एस डी एल पर आपका आधार कार्ड वेरीफाई करना होगा। हम यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन को अलाउ करके यहाँ पर आधार कार्ड नंबर भर देंगे। फिर सेंड ओ टी पी पर क्लिक कर देंगे। आपके आधार नंबर पर जो नंबर लगा होगा उस पर ओ टी पी जाएगा। सिंपल आप उस ओ टी पी नंबर को फिल कर लेंगे। फिल करने के बाद वेरीफाई ओ टी पी पर क्लिक कर देंगे। अब आप देख सकते हैं दोस्तों कि आपका कंप्लीट पूरा प्रोसेस हो चुका है। दोस्तों कॉन्ग्रेचुलेसन, आपका Demat Account Open हो चुका है। अब आप 24 घंटे बाद से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों आप लोगों को हमारी जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thanks for watching.